दोस्तों, आप सभी का MADE EASY की यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी जानते हो इंजीनियरिंग सर्विसेज 2021 का फाइनल रिजल्ट आ चुका है और आज हमारे साथ इसमें बहुत ही अच्छे हमारे स्टूडेंट हैं Shubham Singh Jat, मिस्टर Shubham Singh Jat. इनकी ऑल इंडिया रैंक सेवंथ आई है Mechanical Engineering से। इतना आसान नहीं है इस TOPPERS TALK में इस लेवल के बच्चे का डिस्कशन करना आपके साथ, लेकिन अगर डिस्कशन हो रहा है तो अब इसको आप लोग अच्छे से इन पॉइंट्स को नोट करिए, एक कॉपी और पेन भी लेके बैठिए कि क्या फिलॉसफी, क्या स्ट्रैटेजी रही होगी इनकी जो फाइनली इस रैंक में ये कन्वर्ट हो पाए, राइट। तो शुभम, आपका बहुत बहुत स्वागत है यहाँ पर और आपको बहुत बहुत बधाइयाँ, परिवार के सभी परिजनों को बहुत बहुत बधाइयाँ, इतनी बढ़िया रैंक लाए हैं आपने।
Thank you sir. Thank you
अपना तो करियर बनाया बनाया है, साथ ही परिवार के सभी लोगों का कद, एक सोशल रिस्पेक्ट बहुत ही अच्छे लेवल पे उनको दी है। पहले मैं कुछ ब्रीफ करता हूं इनके बारे में। ये 2019 के पास आउट है, राइट। इन्होंने MADE EASY में कोई भी ऐसा कोर्स नहीं है जो मुझे लिस्ट में लग रहा है इन्होंने छोड़ा हो। और देखिए, हर बार हम लोग बोलते हैं कि बच्चे अगर एक एक पॉइंट, एक एक चीज को यहाँ पर गेन कर लेते हैं तो एटलीस्ट उनको पता लग जाता है कि उनका कोर्स कंप्लीट हो गया है। तो कंप्लीटनेस एक बहुत जरूरी चीज होती है। इन्होंने 2 ईयर का क्लासरूम प्रोग्राम 2017 से 2019 MADE EASY में जो क्लासरूम का रेगुलर कोर्स होता है 2 ईयर वाला, वो पूरा अटेंड किया। उसके बाद इन्होंने जो मेंस का एक्सक्लूसिव बैच होता है वो भी पूरा अटेंड किया, जो मेंस के लिए डेडिकेटेड प्रिपरेशन होती है जिसमें सिर्फ कन्वेंशनल प्रॉब्लम्स की, बड़े-बड़े प्रॉब्लम्स की 20-20 30-30 नंबर वाले प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस होती है, वो भी इन्होंने पूरा किया। इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी इन्होंने ज्वाइन किया, राइट। और ESE प्लस GATE की जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज होती है वो भी पूरी अटेंड करी इन्होंने। तो मतलब सारे प्रोग्राम, मेरे ख्याल से इसके अलावा कोई प्रोग्राम बचता नहीं है जो बच्चे इंजीनियरिंग सर्विसेज या GATE की तैयारी कर रहे होते हैं MADE EASY में, कि इसके अलावा भी कोई प्रोग्राम बच जाए जो MADE EASY में उनको करना पड़े। तो इन्होंने सभी चीजें करी हैं। बेसिकली ये ग्वालियर के हैं और फादर्स इनके रिटायर्ड, आर्मी से रिटायर्ड हैं। तो शुभम, बहुत बढ़िया आपकी रैंक आई है इस बार, बहुत अच्छा प्रिपरेशन रहा होगा डेफिनेटली। आपने स्लो स्टेडी अच्छे लेवल को मेंटेन किया होगा, तभी इस रैंक में फाइनली कन्वर्ट हो पाई आपकी सक्सेस। इतना आसान नहीं है सेवेंथ रैंक का आना। तो आज हम लोग इनसे पूछेंगे क्या इनकी स्ट्रैटेजी रही। तो ड्यूरिंग द प्रिपरेशन आपकी क्या स्ट्रैटेजी रहती थी? जैसे आप कोर्स भी पढ़ते थे, 2 ईयर वाला प्रोग्राम भी किया, मेंस बैच भी किया, तो आपकी क्या स्ट्रैटेजी, कैसे, मतलब किन पॉइंट्स को आप लेके चलते थे कि क्या करना है और क्या नहीं करना है, because it is something very important.
sir सबसे पहले मेरा तो जो टारगेट था वो फिक्स था। तो सर जो क्लास में पढ़ाया जाता था उसको मैं रिवाइज करता था और फिर जो प्रीवियस ईयर थे वो मैंने सारे लगाए हैं इंजीनियरिंग सर।
राइट, GATE के भी और इंजीनियरिंग सर्विसेज के भी।
और जो सर कुछ ब्रांचेस के जैसे सिविल के कुछ कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं,
ओहो,
ओके,
मैंने उनके भी लगाए थे प्रीवियस ईयर।
ये एक बहुत बड़ी बात है।
ये बहुत बड़ी बात है।
और कितने साल के करे आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस?
जितने सर MADE EASY की बुक में दिए हैं जितने सर।
हाँ, तो ऑलमोस्ट वो सारे ही हैं,
ऑलमोस्ट सारे।
हाँ वो
ऑलमोस्ट वो सारे ही हैं। तो बच्चों देखा, ये भी सुनने में आया है अभी तक इस टाइप का स्टेटमेंट किसी भी TOPPERS TALK में हमें सुनने में नहीं आया कि जो कॉमन कोर्स होते थे सिविल इंजीनियरिंग और Mechanical Engineering के, जैसे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स है, फ्लूइड
हम्म। हम्म।
फ्लूइड मैकेनिक्स है।
मैकेनिक्स है, हाइड्रोलिक मशीन्स है, तो ये कॉमन पर, पर सीपीएम है, वो लोग भी पढ़ते हैं, हम लोग भी पढ़ते हैं।
हम्म।
तो ये कॉमन कोर्सेज के भी आपने मतलब सिविल इंजीनियरिंग वाले भी सारे लगाए, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स है, राइट,
यस सर। हाँ सर मैकेनिक्स भी था।
कुछ नहीं छोड़ा इन्होंने।
हम्म हम्म।
कुछ नहीं छोड़ा इन्होंने।
यस सर।
और क्या स्ट्रेटजी में आपने इनकलकेट किया?
सर मैंने टेस्ट सीरीज को बहुत सीरियसली और बहुत अच्छे से दिया है, मतलब वो ज़रूरी है सर।
हाँ, ये तो देखिए सभी जितने टॉपर्स आए हैं सबने बोला ये। टेस्ट सीरीज में आप क्या रैंक यहाँ पर आपकी आती थी?
सर मतलब आती थी, अच्छी आती थी, मतलब शुरुआत में इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे वो इम्प्रूव होती गई, मैंने एनालाइज करता गया जैसे।
ओके, धीरे धीरे इम्प्रूव हुई। ओके,
और टेस्ट सीरीज़ का सर मुझे फ़ायदा ही सबसे ज़्यादा ये लगता है कि हमें एक स्ट्रेटजी बन जाती है हमारी, फिर पता चल जाता है कौन से किस टाइप के क्वेश्चन छोड़ने हैं, वो बाद में आके करने हैं, ये सब पता चल जाता है टेस्ट सीरीज।
हम्म, और प्रॉपर टाइमिंग में आपने टेस्ट सीरीज को अटेम्प्ट किया जो MADE EASY में टाइम होता है टेस्ट सीरीज के लिए?
यस सर। सर मैंने कुछ ऑफलाइन भी टेस्ट सीरीज भी दी थी, लेकिन
राइट,
हम्म।
ऑनलाइन में भी मैं बिल्कुल जो तीन घंटे का टाइम था और जो मेरा जो एक्चुअल टाइम था एग्ज़ाम का, उन्हीं उसी टाइम जोन में दिया था मैंने टाइमिंग।
हाँ बिल्कुल वो, हम्म, ओके, सो दैट जब आप एग्जाम देने गए होंगे तो आपको लगा नहीं होगा कि हम बहुत बड़ा एग्जामिनेशन दे रहे हैं,
यस सर। यस सर, वही
हम्म।
आपको फीलिंग आई होगी जैसे MADE EASY का ही एक टेस्ट और दे रहे हैं।
एक टेस्ट टेस्ट और दे रहा
तो एक स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट क्रिएट किया इन्होंने। देखिए टेस्ट सीरीज को जो बच्चे रेगुलर देते हैं उनका कहीं ना कहीं स्ट्रेस रिलीज हो जाता है, एग्जामिनेशन स्ट्रेस जो होता है वो रिलीज हो जाता है। उनको लगता नहीं हम इतने बड़े एग्जामिनेशन में बैठे हैं और कोई क्वेश्चन निकलेगा तो क्या होगा, नहीं निकलेगा तो क्या होगा। तो ही वाज जस्ट फीलिंग कि हम एक MADE EASY का एक टेस्ट और दे रहे हैं।
एक टेस्ट और।
हाँ, तो फुल हंड्रेड परसेंट आपका जो है परफॉर्मेंस रहा।
यस सर।
और कुछ जो आप बताना चाहेंगे?
सर और बाकी जो टीचर्स ने बोला वही मैंने फॉलो किया। तो और अरे
आचार्य सर कुछ पूछेंगे?
आ, ये हाँ, जब हम इनसे बात कर रहे थे सर, आ, तो एक चीज मैंने ये देखी कि 2019 में इनका प्रीलिम्स क्वालिफाई हुआ, 2020 में इन्होंने मेंस क्वालिफाई करा और 2021 के अंदर सेवन्थ
हाँ, करेक्ट,
सेकंड।
रैंक। सो ये सुनने में तो मतलब, आ, बड़ा आसान सा लग रहा होगा, और जो भी सुनेंगे बाद में फ्यूचर में कि ठीक है एक मजाक के तरीके से कि पहली बार में प्रीलिम्स हुआ, दूसरी बार में दो स्टेज क्लियर हुई और तीसरी बार में तीन स्टेज क्लियर हुई, बट एक ये इतने टाइम तक आपने अपने आप को मोटिवेशन कैसे रखा कि 2019 से लेके 2021 तक, ये एक बहुत बड़ी बात है।
हम्म,
ये मतलब कैसे रखा आपने अपने आप को मोटिवेट, और आपने किन गलतियों से सीखा जिससे 2020 में इंप्रूव हुआ और 21 के अंदर इंप्रूव हुआ? आपके जैसे बहुत सारे लोग होंगे जो फ्यूचर में भी देखेंगे और जो, जो पास्ट में भी तैयारी कर रहे हैं 2 साल से 3 साल से, वो ये चाहेंगे कि वो भी अगले साल आके यहाँ पे बैठें और उनकी रैंक टॉप में आए, सिंगल डिजिट रैंक आए। सो, ऐसा क्या आपने देखा और उस मिस्टेक्स को कैसे अवॉइड करा और कैसे कैसे आपने इंप्रूवमेंट करा, इसके बारे में बताइए।
सर मोटिवेशन का तो एक रीज़न है कि मैंने एक टारगेट फिक्स कर लिया और फिर मैं इधर उधर नहीं गया, सिर्फ उसी पे फोकस रहा मेरा।
ओके, ओके,
तो जैसे मेरी GATE में भी कुछ रैंक आई थी अच्छी, लेकिन मैंने फिर आईआईटी लेकर छोड़ा था, जैसे आईआईटी कानपुर में।
कौन सा आईआईटी में हुआ था आपका? अरे वाह, टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट आपने छोड़ दिया।
बहुत बढ़िया।
यस सर। तो यस सर, सिर्फ इंजीनियरिंग सर्विसेज मेरा फोकस था।
तो ये सिर्फ इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए? ओके। आ, तो आपने आ, आपने क्या चेंजेस करे अपनी 2019 से 2020 की प्रिपरेशन में और 20 से 21 की प्रिपरेशन में?
सर जैसे 2019 में मेरा मेंस क्वालिफाई नहीं हो पाया था, तो फिर मैंने उसके बाद जो MADE EASY के मेंस
ओके।
मेंस बैच को उसके बाद ज्वाइन किया आपने।
मेंस बैच है उसके बाद ज्वाइन किया था।
ग्रेट।
ओके, तो 19 में आपने मेंस
19 में क्योंकि सर मैं कॉलेज में था इसलिए ज्वाइन नहीं कर पाया था।
इसलिए नहीं कर पाए थे।
अच्छा, कोई कोई अंदर से आपको फीलिंग आई मेंस बैच खत्म होने के बाद कि बैच कितना इंपॉर्टेंट था?
हम्म।
हाँ।
सर वो मैं बोलूँगा सबको ज्वाइन करना चाहिए।
हम्म।
ब्यूटीफुल, बहुत बढ़िया इन्होंने बात बोली है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम लोग हर बच्चे को बोलते हैं कि इररिस्पेक्टिव कि आपका प्री में क्वालिफाई हो या ना हो, मेंस बैच हर बच्चे को पढ़ना चाहिए,
यस सर, वो सर GATE के लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट ओके सर।
इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक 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 बड़ा क्वेश्चन जब आप सॉल्व करते हैं तो उससे मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकल के आते हैं।
मल्टीपल, यस सर।
आई थिंक वो, आ, उससे मेंस के बैच से आई थिंक आपको GATE के अंदर भी बहुत हेल्प मिली होगी।
और मैं यस सर, वही बोल रहा मैं।
हाँ, GATE के अंदर भी क्वेश्चंस करने में बहुत हेल्प मिली होगी,
यस सर, मैंने ऐसा कुछ देखा कि जो कन्वेंशनल में कुछ पार्ट्स में आते हैं क्वेश्चन।
क्योंकि जब से न्यूमेरिकल आंसर टाइप आने लग गए क्वेश्चंस
यस सर, हाँ हाँ,
करेक्ट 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 करेक्ट।
GATE में।
तो वही एक पार्ट दे देते हैं गेट्स में उसका, ये मैंने देखा है।
ओके, उसी के अंदर। ओके ओके ओके। नेक्स्ट, हाँ, ये जो पार्ट वन पेपर वन जो होता है जीएस का, उसके लिए आपने स्पेशली क्या किया?
यस सर, उसके लिए सर मैंने ज़्यादा कुछ किया नहीं, सिर्फ जो MADE EASY में मैं नोट्स थे वो पढ़े और टेस्ट सीरीज लगाई।
तो उसी से सारा का सारा कवर हो गया, MADE EASY वाले से सब कुछ आपने कवर कर लिया।
यस सर, यस सर, मैंने ज़्यादा कुछ किया नहीं।
वेरी गुड, ग्रेट।
कंटिन्यू
और इंटरव्यू के लिए, इंटरव्यू के लिए आपने प्रिपरेशन कैसे करी, या कुछ क्वेश्चंस आप बता सकें कि क्या हुआ वहां पे जाके अंदर, कुछ मतलब पहले डर लगा या कुछ हुआ ऐसा?
सर जैसे सर जैसे लास्ट ईयर का बताऊंगा तो मैंने इंटरव्यू बहुत लाइटली ले लिया था,
हम्म,
ओके
तो मेरे सिर्फ 90 मार्क्स आए इंटरव्यू में लास्ट ईयर, बहुत कम हो गए।
ओके ओके ओके।
तो इसलिए इसलिए इस साल मैंने अच्छे से प्रिपरेशन की।
हम्म।
जैसे पहला मॉक इंटरव्यू में आप भी थे सर, है ना, <laughs>
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके
करेक्ट,
तो आपने बोला कि किस तरह से प्रिपरेशन करी, तो मैंने उसी हिसाब से की।
ओके।
तो फिर मैंने जो अपने को बोल के रिकॉर्ड करके उसको एनालाइज भी किया।
अच्छा, रिकॉर्डिंग करके भी एनालाइज करा।
यस सर,
Okay okay okay, fine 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 fine.
राइट। एक एक छोटा सा क्वेश्चन जो सभी बच्चों का रहता है कि देखो आप आप इतने अच्छा रैंक लेके आए हो तो आप शायद जो गाइड करोगे तो वो बच्चे लोग समझेंगे कि पूरा सिलेबस पढ़ने के बाद या पढ़ रहे हैं, मान लीजिए कोई कोर्स पढ़ रहा है जो MADE EASY में चल रहा था, आपका वो सिलेबस हो रहा है, फिनिश हो रहा है, तो जो क्लास में आप बैठे हो तो वहां तो टीचर वर्क कर रहा है, आप उस चीज को समझ रहे हो।
यस। हम्म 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 यस।
घर पे जाके जो सेल्फ स्टडी का टाइम होता है जिसमें आप प्रॉब्लम की प्रैक्टिस करते
हम्म
हम्म हम्म।
हो, रिवीजन करते हो, वो डेली रूटीन में कंसिस्टेंटली आप कितना देते थे?
सर मैं जैसे MADE EASY की जो कोर्स हो गया था पूरा क्लास कंप्लीट हो गई थी तो मैं शुरुआत में दस से बारह घंटे दिए थे मैंने रोज़।
हम्म। जब पढ़ रहे थे।
यस सर सेल्फ स्टडी जब क्लासेस ख़त्म हो गई थी मेरी।
नहीं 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 क्लास के साथ की बात है क्योंकि दो साल आप पढ़ भी रहे हो उसके साथ घर पे भी सेल्फ स्टडी करनी है।
अच्छा क्लास के साथ ओके सर। Yes sir. सर क्योंकि क्लास मैं कॉलेज के साथ कर रहा था।
अच्छा तो टाइम बहुत कम मिल पाता था।
यस सर टाइम बहुत कम था जैसे मेरी छः से साढ़े नौ तक क्लास होती दस तक घर पहुंच पाता था मैं।
Right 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 right
तो सर जैसे दो घंटे में रात में निकाल लेता था।
बहुत टफ शेड्यूल उसका उस समय होता था क्योंकि कॉलेज भी आपको रहना है।
यस सर। यस सर इसलिए कॉलेज को मैंने बहुत लाइटली लिया था।
ओके
हम्म।
मैंने ज़्यादा सीरियसली कॉलेज लिया था।
बट जाना तो पड़ता होगा ना अटेंडेंस का इशू होता था।
यस सर। यस सर ऐसा था लेकिन मैं कॉलेज में भी कर लेता था पढ़ लेता।
पढ़ लेते थे। तो सेल्फ स्टडी मिला जुला के पाँच छह घंटे की मान सकते हैं कि होती थी।
यस सर हो जाती थी आराम से।
और जब उसके बाद पूरा दिन आपको मिलता था तो दस दस घंटे भी आपने सेल्फ स्टडी करी।
दस बारह घंटे यस सर।
गुड
अच्छा, एक क्वेश्चन एक और ये भी आता है आ, कि ये इतना बड़ा सब्जेक्ट है, हम कंप्लीट कर लेते हैं तो एक सब्जेक्ट हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, बट जैसे फोर्थ फिफ्थ सिक्स सब्जेक्ट पे पहुंचते हैं बच्चे तो पहले दो तीन भूलने लग जाते हैं,
Yes sir. हम्म हम्म पहले भूल जाते हैं।
हाँ।
तो ये शायद आपके साथ भी होता होगा, तो इस चीज को आपने कैसे कवर अप करा?
यस सर। यस सर बिल्कुल हुआ था। सर जैसे मैंने शुरुआत की तो मैं वैसे लाइटली लेने लगा था कि आसान लगने लगा था वो। बहुत आसान है GATE या ESE.
अच्छा। अच्छा अच्छा।
फिर जैसे जैसे आगे बढ़ते गए तो भूलता गया मैं पिछला।
अच्छा।
तो मैंने कहा ऐसे काम नहीं चल पाएगा। फिर मैंने रिवीजन पे फोकस करना शुरू किया।
तो वो रिवीजन कैसे करा, उसमें आप कुछ बताना चाहेंगे?
सर रिवीजन में मैं सबसे पहले नोट्स करता था जो क्लास में क्वेश्चन करवाए जाते थे वो करता था।
करेक्ट
ओके।
और फिर जो प्रीवियस ईयर्स होते थे उसके बाद एक टेस्ट देता था।
हम्म। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हर बार प्रैक्टिस करते थे आप, मतलब आ, हर बार लगाते थे या एक बार लगाने के बाद में कुछ हाईलाइट कर लेते थे कि ये क्वेश्चंस में मुझे मिस्टेक्स हो रही है या क्या हो रहा है?
यस सर। सर मैं मैं वैसे हाईलाइट भी कर लेता था लेकिन दोबारा सारे ही लगाता था मैं।
तो कितनी बार आपने करा ऐसे रिवीजन लगभग?
दो
बस
एक कोर्स का।
जैसे एक कोर्स का अगर मैं फर्स्ट अटेम्प्ट तक तो मैंने चार से पाँच बार कर लिया था।
मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में ही चार पांच बार कर लिया था?
यस सर।
वेरी
और बाकी अब तक तो मुझे याद नहीं है कितनी बार कर लिया।
अच्छा, <laughs> अनलिमिटेड कर लिया है।
Yes sir.
ओके ओके फाइन, ठीक है। सो, कुछ और आप बताना चाहेंगे, कुछ और गाइड करना चाहेंगे, क्योंकि आ, आपके जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होंगे आ, जिनका पहले नहीं क्लियर हुआ होगा या किसी एक स्टेज पर रुके होंगे, सो आप कुछ कहना चाहेंगे कि मतलब क्या डूज और डोंट्स टाइप में ऐसी कोई एक दो चीज़ें आप बताना चाहें?
हम्म। Yes sir. सर मैं सबसे पहले डोंट्स बताऊंगा कि अपने टारगेट से कहीं भी शिफ्ट नहीं होना है।
करेक्ट
अगर आपका जैसे एक अटेम्प्ट में नहीं हुआ तो सेकंड दीजिए।
हम्म।
तो मैंने जैसे मैंने फॉलो किया कि मैंने अपना फोकस एक ही रखा कि मल्टीपल फोकस पे नहीं गया मैं। जैसे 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 मेरा दो साल ESE में नहीं हुआ था दो अटेम्प्ट में तो मैंने तीसरा भी दिया और उतना ही सीरियसली दिया।
करेक्ट करेक्ट
ओके, तो ये जो आसपास के जो फैक्टर आते हैं, जब जैसे हमारा नहीं होता है तो हमारे दोस्त हैं या फैमिली में है कुछ लोग बोलते हैं, तो शायद ऐसा आपके साथ
हम्म। सर
फ्रस्ट्रेशन रहता होगा।
भी हुआ होगा, तो उस चीज़ को आपने, ये सबसे बड़ी बात है।
सर मैं ध्यान ही नहीं देता उन पर।
हाँ बेटर है बेटर है। आप मतलब कि
और मुझे
हाँ।
हाँ सराउंडिंग्स को थोड़ा सा जो डिस्ट्रैक्ट करने वाली सराउंडिंग है डीमोटिवेट करने वाली सराउंडिंग्स हैं उनको इग्नोर करें।
पूरा फैमिली सपोर्ट था तो हम्म। Yes
और अपने टारगेट की तरफ रहें। देखिए ये जीते जागते एग्जाम्पल हैं आप बच्चों आपके सामने। एक कांस्टेंट स्लोप कर्व समझ सकते हैं परफॉर्मेंस का, बिल्कुल कांस्टेंट स्लोप जिसका स्लोप कहीं भी चेंज नहीं हो रहा है।
हम्म।
पहले साल इनका प्री क्वालिफाइड हुआ है, फिर अगले साल प्री प्लस मेंस हुआ है, फिर उसके बाद pre plus mains plus interview हुआ है।
इंटरव्यू और उसमें सिंगल डिजिट रैंक।
हाँ, सिंगल डिजिट रैंक आई है। तो ये जीते जाते एग्जाम्पल है आपके सामने। तो कुछ इनसे आप पॉजिटिव पॉइंट्स को लीजिए और हमेशा दिमाग में याद रखिए, slow and steady wins the race. ठीक है, सबका टारगेट फिक्स है, पहुंचना वही है। किसी को एक साल लगते हैं, किसी को दो, किसी को तीन साल, लेकिन अभी के दो तीन साल मैटर नहीं करते बच्चों। आगे के जो चालीस साल हैं उसमें आपको लाइफ किस क्वालिटी पे आगे लेके जानी है, it's not the matter of life, it's a matter of quality of life, वो इन्हीं दो तीन साल पे डिपेंडेंट है। तो देखिए कितना अच्छा इनका एग्जाम्पल है कि अगर ये डीमोटिवेट हो जाते पहले साल या दूसरे साल, तो शायद आज ये अपने लेवल को, जिस क्वालिटी को डेवलप करना है लाइफ पे, वो लेवल अचीव नहीं हो पाता और बीच में ही छूट जाता कहीं ना कहीं, राइट।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो आप लोग सीखिए इनसे।
सो, uh, आप में से भी जो भी देख रहे हो और जो फ्यूचर में देखेंगे, जो पास्ट में देखेंगे, तो शायद आप भी इससे मोटिवेटेड हो। जब भी आपको हल्का सा भी डिमोटिवेशन आए तो आप ये TOPPERS TALK सुने और इनका एक लाइव एग्जांपल लें कि अगर ये भी शायद दूसरों की बातें सुनते हैं, जैसे आपके सामने भी प्रॉब्लम्स आ रही होंगी, आ, आ, तो ये टॉक सुन के आपको ये समझ आएगा कि आ, किसी की बात नहीं सुननी है, आपको अपने ऊपर पे फोकस करना है।
हाँ, हम्म,
अगर आपने डिसाइड कर लिया कि आपको ये करना है तो डेफिनेटली वो होगा। हाँ, मे बी टाइम किसी को ज्यादा और किसी को कम लगता है। तो this is a live example. Now you are source of inspiration for all other candidates also.
वैसे भी लोग बोलते भी हैं इस बात को, देखो कितना फेमस डायलॉग है, कहीं पर भी
हम्म हम्म।
हम्म,
आप जाओ, कि अपने अपने आप को मोटिवेट करने की सिर्फ जो ताकत है वो आप खुद में है,
खुद में
खुद में है, yes sir.
क्योंकि डीमोटिवेट करने के लिए तो दुनिया बैठी है, राइट, आपके रिलेटिव बैठे हैं, सब बैठे हैं, वो देख रहे हैं।
दुनिया बैठी है, सही कह रहे हैं, सब बैठे हैं,
तो इसलिए मोटिवेट करने के लिए कोई एक मेंबर बाहर बैठा है कि नहीं बैठा आप नहीं जानते, लेकिन डीमोटिवेट करने के लिए दुनिया बैठी है।
बहुत सारे, बहुत सारे बैठे।
तो you can motivate yourself, ठीक है ना। तो इतना विल पावर डेवलप करिए।
So thank you so much and once again many many congratulations.
बहुत अच्छा लगा।
तो अब आपके लिए मोमेंटो
Thank you sir, thank you.
मोमेंटो सर।
और बुके है। So sir.